कर रहे हैं कर रहे हैं और मैं साउथ पूल पर पहुँच करके फिर देखना है कि उसके आगे कहां जाएंगे कल्पना करिए कि ये है अर्थ ये है नार्थ पूल और ये है साउथ पूल चलो हम लोग एक कल्पना करें कि ये आदमी को एक शमता मिली कल्पना करने की हम यहां से एक कार हम ड्राइब करते हैं हम लोग एक साथ और चलते हैं देखते कहां जाते हैं तो ड्राइब करते हम पहुंचगे इस जगह पर फिर आगे क्या होगा? ड्राइब करना रोकिये मत ड्राइब करते जाएए इधर आगे इधर आगे फिर पहुंचगे नार्थ पूल पर इसका मतलब क्या है? अगर हम सर्च रोके ना हम कुछ खोज रहे हैं खोज रहे हम है कौन? अपने को खोजने के लिए अपने में एकाग्र हो रहे हैं सिर से पहर के अगली तक इसे में एकाग्र होंगी तो हम कौन है तो पता चलेगा लेकिन खोज हम बंद नहीं करेंगे खोज करते जाएए करते जाएए करते जाएए अंत में पता चलेगा कि हम सर्विव्यापी हैं इसका क्या रत है देखे ये है आदि बिगिनिंग ये है बिगिनिंग और करते करते ही परायत वह हमारा एंड भी हो गया जब बिगिनिंग और एंड एक होता है तो इसका मतलब क्या है कि इस के बीच में यहां से जब चले थे और यहां इस समय है हमारे प्रथम समय उस समय और आज के बीच कुछी दुरी नहींैं जब दुरी नहीं होती है , यह देखे दुरी है कि अ dude i उसमी है और हम ये नार्थ पर रहे ये साउथ पर रहे ये लिट दिख रहे ये थी आध्य कि वह चलते गये यहाँ तक के पूंचेद रुकेदे नहीं हम और रुकेंगे नहीं, फिर चलते गए, पताचा फिर हम वापस आए, रुकेंगे नहीं, इसके बीच जब दूरी सून्हीं हो गई, तब क्या कहते हैं, कि योग कि वस्था आ गई, योग कि वस्था में अन्भोतम सर्व व्यापी है, अभी तो लगता कि हम लोग यही पर है, प्रियाग राज में, पौन गंगा के ततपर, महावतार बाबा, बैरियनटी के केमपस में, हम लोग क्रिया युग ध्यान कर रहे हैं, हम अपनी खोज जारी रखे हैं, हम कौन हैं, इसके लिएक ही फर्मूला है, कि शिर से पाइज के अंगलीत है, कि इसमें एकाग्र हो जा उसे ऐसा प्रिम करें, कि वही हमारा परमधन है, हमें शांती चाहिए, वही शांती तत्व है, वही ज्यान तत्व है, वही शक्ती है, वही आनंद है, सब कुछ वही है, जब मान करके खोज करेंगे, तभी हम कर पाएंगे, फिर पता चलता है, कि एक दिन की हम सर्व व्याप हम हर जगा है, हर जगा है, तो हमारी फोटो क्या है? हमी पेड है, हमी जानवर है, हमी सूरज है, हमी चांद है, हमी आस्मान है, वायु है, अगरी है, अरे यह है, थोली साइंस में ही तो लिखा है, कि पर्वम के अलामा कुछ भी नहीं है तिसका सिद्ध हो गया कि हमारे पर्वम को बीच में दूरी नहीं है जब पर्वम सब जगह पर वही है सब रूपों में वही है और हमारे उनके बीच में दूरी नहीं है तो अन्भों क्या करेंगे हम ही सब रूपों में हैं जब सभी रूपों में हम ही है तो घ्योणा खातम हो गई फिर द्वेश नहीं रहा जब द्वेश नहीं रहा तो राग भी नहीं रहेगा फिर क्या बचा इस्वर का प्रेम ये है सिधा सा तरीका let us imagine we have imagination power our this specific structure where head is up, spine is below we have imagination power let us imagine that we are searching something what we are searching let us think that we do not have concept of God we do not have search about self we are on the north hole we are trying to search we are trying to drive we start driving from north hole keep on moving up we reach somewhere we call it south pole we do not stop keep on driving again we reach on the same point north pole it means this was the beginning and this was the end then what we realize now beginning and end both are having the same beginning and end it was having distance now when we cover it then we realize distance becomes zero this is called state of yoga when we realize distance is zero then how you will feel that you are an omnipresent consciousness then omnipresent is nature of God then we have realized to this state where we feel I and God are one then I and God are one this is the teaching of Jesus Christ what he gave teaching it is I and God we feel distance no when we are one then distance becomes zero then God is omnipresent then what we realize we are omnipresent then God is omnipresent we are omnipresent then what he takes God has become this visual universe then I am in the form of visual universe I am present in the form of prawn kingdom animal kingdom human kingdom everything then this God we realize ultimate truth then what happens a virgin disappears because I exist in form of you if you are doing mistake I am doing mistake then what I have to do I have to correct myself then how to correct myself there is a teaching kriyoga meditation kriyoga meditation therefore remember we are searching our own nature because when I start realizing about you I am not able to do it we have lot of history tension we find many faults and many points we see you are not good then I cannot search about you therefore it is easy to select our own self and keep on seeking our self how to seek our self how to search about self very easy way feel head to toe when you feel head to toe accept all never practice dislikes okay alright we are ready to practice to accept all but I am crying I do not like it then banata banata banjai follow the principle philosophy of kriyayoga you start feeling head to toes you start accepting it more then one day you will start liking it alright then practice it then by practicing again and again feel head to toes again and again when you feel head, face, neck, arms, back, chest, abdomen and both legs feel it more and more when I realize I become your presence if you are doing mistake because there is no distance between me and you it is easy to correct myself than to correct you then how to correct myself this is the kriyayoga meditation what is the way of correction? that is in third chapter procedure try to practice procedure what is the procedure? in that you will realize you have to practice yajna we write yajna in two ways then what is the yajna? tapa, svadhyaya, brahmini dhanan yajna okay alright when you practice tapa practice tapa let us practice tapa what is tapa? matras matras process the tikshatapa what does it mean? matra what is the matra? when you see the holy signs you will find tanmatras in the Vedas, gospels you will have a diagram I am going to try to see that diagram page number 28 in this publication there is a matra you see tanmatras matras sattva tamas rajas jnanindriya karmindriya and tanmatras this is tanmatras that is called matras what is that? tanmatras means object of the senses object of ear is sound object of eyes is vision object of nose is smell and tongue taste you can touch asparsis means when you touch asparsis means touch when you touch it what you feel? issue issue means God matras, asparsis as asparsis means touch asparsis means touch detail meaning i will explain and plus issue issue means Christ's consciousness when you realize i and god are one then you are issue then what you feel head to toe various changes is presence of god are nothing else. God means Power, Knowledge, Peace and Bliss. Practice it and you will realize you are omnipresence. You will realize I am standing here, it is you are in my form. I am standing, it is you are standing here. You are sitting there, I am sitting there. If I walk, I injure my foot, I get problem. If you are getting injury in you, that I am being affected from that. If you are feeling stress, I don't feel good. This is called the perfect unification. Therefore, you see what Lahiri Mahasaya did, when he initiated many disciples, they were not able to practice, to place their attention, concentration within the spine. They took sickness of all divine care of those disciples, and he created some abscess in the spine. Through that abscess, he healed many. Therefore, why you want that? Paramahansa Yogan, the last two three years, he took the all karma of the disciples. Therefore, disciples should not do any problem. When you practice sincerely, then anyone from where you are getting teaching, that person will not be injured. So, what is our duty? Just be aware all the time. Feel head to toes. Do not create any injury. Try to eat in such a way, that you must feel peaceful and healthy. Try to use your eyes and ear and nose and tongue, legs and arms, so that head to toes should not have any injury. When I see all of you, I try to recognize your beauty on the basis of skin color. Then I am creating injury to myself. Each and every color is having infinite beauty. Each and every form, each and every structure is having infinite beauty. If I say no, this is more beautiful, this is less. Then I am creating injury to me. This injury will be transferred to Swami Yukteswar Giri. But he is in the Hirana Loka. He can manage easily. But I should not do that. Therefore remember, whatever we observe on the platform of senses, have only one idea. Each and every observation is, each and every perception is presence of power, knowledge, peace, bliss. Practice it again and again. So remember, let's remember, let's go, let's open ourselves. What is the way to open? What is the way to open? The way to open medical science is not good. We are doing injury, we are taking X-ray, we are taking ultrasound, we are doing MRI, we are cutting, we are hurting, we are hurting, we are hurting, we are hurting. This is your own method. Sometimes Jesus Christ is a doctor, someone has cut and cut and pooled it, and is fine. So everyone is fine and not fine is fine. How many doctors did that out? He lost him by the Lord. He was killed by the Lord. He died at that time, so why did everyone not put it? He was only killed by the Lord? At that time he did not. If you need the Lord from the Lord, then you will know that everyone did not. Remember that for us, बहुत है महत्पूर है कि हम अपने को जारी रखे खोज, किस अनुसार, जैसे होली साइंस पर लिखा है, यग्य, तीसा नहमर चैप्टर में यग्य लिखा हुआ है, यग्य का भ्यास करिये, यग्य जो कराए जाता भारत वर्स पे, एक अग्रिकुन बनाते हैं, उस्वें सब जालते हैं, सब जो डालते हैं, क्या यग्य है ये? नहीं, यसे समुद्र की अंगिनत लहरे हैं, एक लहर समुद्र नहीं हो सकता है, ऐसे यग्य जो कराते हैं, वो कराया जाना पूरा यग्य नहीं हो सकता है, हो सकता है एक अंश हो, लिखें उससे काम नहीं चलता है, ती य कि मात ये तपस्वाध्याया है, बर्मिध्णा ऑद यग्या है, चेप्टर नंबर 3 में है, तब स्वाध्या है, और ब्रह्म इतना जूडिये, इन्यक्या हैं, ब्रह्म काम कर न, श्रिजन करना, निरमाड के कृया में इतना लगिए, इतना लगिए कि अनन्त चीजों का निर्मार कर सकी इस्वे यग्य कहते हैं, तो कैसे सुरू करें, तब क्या होता है? उसे में अगला दिया हुआ है, मात्रास्पर्शेश्टितिक्षाथ, तपा, मात्रास्पर्शेश्टिक्षाथ, तपा, में उसमें मात्रा है दिया हुआ, हिंदी वाले में भी देखिए उसमें भी होगा, अंग्रिजी वाले में भी होगा, वेद, वेद एक चैप्टर है, इसमें डायग्राम है, इस वाले एडिसन में, पेश नंबर 36 पर है, ये दिखें, तन मात्रा हैं लिखा है, सत्थ, तम, ज्यानेंद्रिया, कर्मेंद्रिया, तनमात्रा थे, जो तनमात्रा ये क्या है ये, जो ज्यानेंद्रियाओं का विशय है, कान का तनमात्रा आवाज है, आख का दृष्य है, नाक का गंध है, जीवा का स्वाध है, ये सब तनमात्रा हैं, तो उसको जब असपर्ष करिए, तो इसको दोनों जोड दीजिए, तो ही असपरसेश होता है, इसमें जो असपरसेश लिखा है, उसको डाइसेट करके संद विछेद करियते ही आएगा, इसको किसको कहते हैं, ऐसा कोई भी बेखते हैं, जो अन्भो कर ले, हमारे परमात्मों बीच में दूरी नहीं है, वो इसु ह तिस तरीके से सिर्ष से परिकंडी तक जो अन्भो होता है, कड़ापन, ढिलापन, यह जो सुनते हैं, देखते हैं, कि सभाई क्या परमम इस वूप में है, नहीं सभग जाता है, आँख बंद करके माल लीजिए, इस सारी चीजे समझ मुन नहीं आते हैं, लेकिन हम माल लेत प्रकास क्या है, हम जानते नहीं, तब ही माल लेते हैं, प्रकास है, ऐसे इसको मान करके जब अभ्यास करते हैं, तब तब आपने बारेम ग्यान होता है, हम कौन है, जैसे जैसे अपने बारेम ग्यान बढ़ता है, वो यह से निर्मान के क्रिया बढ़ती है, एक एक छीजे निर्मान करते हैं लड़िमाँ से देखिए, मरी भी शरी को जिंदा कर दी, अठार गंटा तक मरी भी एठ गई थी शरीर, दूर सी जिंदा की चुए भी नहीं, यह क्या था निर्मान की क्रियर, जैसे जैसे हमारी यह तप पूरा होता है, वैसे यह से हम कौन ही पता चलता है, जैसे हम कोन है पता चलता बर्मा का ज्यान होता है, बर्मा का ज्यान करते हैं क्या है निर्मान का ज्यान, आज हड़ी खराब है कैसे बना लो, हाट खराब है कैसे बना लो, तो आप सोते मेडिकल साइंस में नहीं बना पाएंगे, मेडिकल साइंस में सब से आगे तो जा अब क्या उपाए एक क्रियायों गुपाए हैं, इसके भ्यासे बीमारियां गाइब हो जाएगी, इसलिए फिर से जुटिए, अपनी खोज करिए, अपने मेकागर होईए, स्तारियन भूतियों सो बिकार करिए, यह ज्यान है, शक्ती है, शांती है, आनन्ध सब कुछ यह यह करते जाए, बनत बनत बन जाए, तेसे चलते चलते हम पहुंचे गए, सिद्ध हो गिया कि जो बीगनिंग जहां चले तो भी फिर आ गए हैं, यह जो बीगनिंग और अंत में दूरी खतम हो गई, यह बड़ा आसाम है, अब नहीं करेंगे तो करेंगे क्या, नहीं करेंगे बीमार रहेंगे, डाइरिया होगी, वंतिंग होगी, वाइरस आएगा, बीमारी होगी, अस्पताल जाएगे, जांस कराएगे, दवा लीजी, फिर बाद में आना ही आना इसी में है, तो अभी से क्यों नाएगे, अगर हमारी बातों सब इकार कर लिए जो हम कहते हैं, कि मात अब गर्मी लेगे, तो न पंखा चलाओ, क्यों चलाएगे, पंखा थब चलाएगे, जब हवा यहाँ के वहाँ आपस मिलना रही हो, पंखा हवा को मिलाने के लिए यहाँ सवाँ, पंखा सम गर्मी हटाएगे, यह उचित नहीं है, एर कंडिशन है कि यह जो धुल धक्कड लेकिश के लए उसको तवाशा कम करने के लिए है, धूल का काम जमीन परहना है, प्रास्मान मुड्ती है तो उसका काम जमीन परहना है, लेकिन अशी चलाएगे नहीं है , अट मैं जब हम गर्मी से बचे तितिक्षा नहीं है , पंखा चलाएगे, यह तितिक्षा द्र्aters dart syndrome ह कोई बीमारी तर्णाव चिंता होगी ही नहीं आप करके देखिए एक केस्तवाई है ना इस तरह से पूरी एक्कारता के साथ अभ्यास करिये ध्यान से और यह हम लोग दिखाएं कि भारत का जो एक पैथरोजी का लैव है वो बड़ा आसान है सिर से पैज कुम नित्या किसी मे है वो कौन सी लैव है अपना बिचार अपनी भावना अपना भावना बिचार अपने पति रखिए जो कुछ अन्भो होता है वो ज्यान है शक्ती है शांती है आनंद है अमरता है अभ्यास कर यह देखिए होता है कि नहीं कि यह था आज का संछेप में हम आपको फिर से प्र प्रोटिकल पार्टी हो, चाहे कांग्रेस हो, भाजपा हो, सपा हो, कोई भी हो, बसपा हो, कोई नई पार्टी आजाए, आप पार्टी कोई भी हो, किसी पार्टी की कोई निंदा करने के आउसकता नहीं, किसी की भी निंदा किये, जो तब है खंडित हो जाएगा, हम अपना क करेंगे बस यह जरूर सुचिए कि गांधी जी को मानना है कोई गांधी की तरह करके देखे उससे जैसे वो रहे ऐसा रहना बड़ा मुश्किल है जब गांधी की तरह रही नहीं सकते हैं जित्ता प्रेम करते हैं तो उत्ता संहुई नहीं हो रहा है तो तो कि निंदा करने की कोई निंदा करें तो कुछ ना करें किए हाध जोर करके अम परणाम करते हैं हम अ ही इ सुनना चाहते हैं वैस ख़तव उनसे जग्ड़ा न करिए ह। और जश्ता क्रियायोग है कि ऐसा रेलिजन है जो सब को जोड़ता है रियल रेलिजन क्रियायोग है बाकि जो रेलिजन का भ्यास करते हो वो इर रेलिजन है हम इर्रिलिजन को रिलिजन मान बैठे ही, हिंसा को अहिंसा मान बैठे ही, यह ते दिक्कते हैं आपने हमको गाली दिये, हम भी गाली देगे कि क्या हिंसा है, हमने आपको गाली दिये, आप मत दिजी आपने में गाली दिया, आपने हम नहीं देंगे किस सत्य वहिंसा कमार अकेला होता है आप अपनी जिम्मेदारी लिजे का आप ठीक रास्ते पर रहेंगे दूस्ये को रखने के लिए जिम्मेदारी मत लिजे हमार रास्ता ठीक हो जाएगा, सब उसी पर चलेंगे यह इंपोर्टन, यह आज का सब्जेक्ट रथा अब बार बार उसको इसलिए दुराते हैं कभी आप पकड नहीं पा रहे हैं जिस दिन पकड पाएंगे, वो दिन इंडिया बदलने लगेगे इंडिया बदल रही है, आपके अभ्यास से और अच्छी तरह से बद दे कि हम निंदा घणा करना बंद कर दे मोदी गरवड हैं कि राहुल गरवड हैं कि केजी वाल गरवड हैं कि बसपा में माया वाती कि वो इंडिया में सब चर्चरना करी परभ्रम सब रूपो में हैं बस आपनी खोज करीए अपने खोज में सब ठीक हो जाएगा I request all of you do not criticize any parties anybody, anyone in the world try to seek our own self when you start seeking our own self you will realize all will be corrected automatically and whatever else you will do just walk alone and try to prove Lahiri Mahasaya practiced alone through his instrumentality क्रियवा एस्पैंडड़ इन अल वर दी वोल्ड एकला चलोड़े की एक्जम्बल है Lahiri Mahasaya अके ले अभ्यास किये कोई के साथ फेलोशिप नहीं था कोई ग्रूप नहीं था अके ले अभ्यास में इत्ता आगे निकल गई पूरी दुनिया क्रियव के पीछे लग गई आप अकेले इस मार्ग पर चलिए जब आप रेली अपने मार्ग पर आ जाएंगे सब इस पर चलने लगीगे अपने आप यह थाज का कारक्रम और याद रखिए कि मात्रास परसे इस्तितिक्षा जो स्वाद क्या है आपके ज्ञानेंदिये का स्वाद की असपर्स इस्तिक्षा का नभूती है मुह में खाना रखिए मन को स्वाद लेने दीजिए इत्मिनान से जल्दी से निगलिये मत मुह में खाना रखेंगे इसको चबाएंगे मुह में खारा रोटेट करेंगे तब मन उसको पकड़ लिया तितिक्षा हो गया उसी स्वादी का नभुती को मान लीजिए यह ज्ञान है सकती है शांती है परमानन्द है यह अमर्ता का नभुती है अब खाना मुह में रखे अब फटा फट निगलते गे तब आपने तफट लिया ही नहीं अब खाते विया आप झालरह है तब भी पाइगे वार्चब देख रहे है तब भी पाइगे You should know that all the food is prepared in my guidance I'm trying the best whatever available food items in the market I am providing you the best one and suppose that you are just going to eat it but you must know that matras persist tithikṣa when you are putting the food on your tongue the mind perceives the taste taste, perception is presence of God so try to feel presence of God deeper therefore chew the food let food should rotate in your mouth do not swallow immediately if you are swallowing immediately it means you are not practicing tithikṣa tithikṣa means even-mindedness and food is kept in the mouth let food should touch the tongue feel the touch feel the taste experience the taste then food will go inside if you are eating very fast or while eating you are talking you cannot experience the taste properly when you are eating you are seeing all your whatsapp during that if you are busy in the whatsapp you cannot experience the taste nicely then you are not practicing tappa then how you will realize your nature that you are omnipresence this is the way how you should eat every day try to improve your eating process suppose that you are not habitual of this kind of food you are not feeling proper taste then do not add more salt in that salt creates problem there lime is there the lime is very costly compared to salt but no problem I am arranging it take the lime and try to squeeze the lime juice in the food you will have the taste imli is there imli chutney is there you can mix imli chutney you can eat it but eating putting more salt increasing taste it will create injury to your eyes to the soft tissues this is for today let us feel head to toes with the double breathing let us bow down to our devotion we have in kriyayoga meditation kriyayoga dhyana apnei bhakti ko naman kare pathenge and we will sit aankhe khole open eyes and we will sit झाल झाल